हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे इस लाइव स्ट्रीम bsc bio वाला में। दोस्तों, आज इस लेक्चर में हम आपको bsc 2nd semester और bsc 4th semester के रिलेटेड कुछ टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक, तो अगर आप bsc 2nd semester में हैं, ठीक, bsc 2nd semester में है तो आपके लिए क्या-क्या सूचना है, और अगर आप bsc 4th semester में है तो आपके लिए क्या-क्या सूचना है, उसके बारे में आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक, यानी कि अगर आप bsc 2nd semester और bsc 4th semester में है तो क्या-क्या स्ट्रेटजी अब हमारे पास रहने वाली है। ठीक, अगर आप bsc फर्स्ट semester की तैयारी दे चुके हैं, एग्ज़ाम दे चुके हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, आपका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा गया होगा, हमें आशा है कि आपके काफ़ी अच्छे मार्क भी आएंगे। ठीक, और अगर आप bsc फर्स्ट semester के, के बाद अगर आप सेकेंड semester में आ गए हैं तो आपकी अपनी अब तैयारी start कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर आप रिजल्ट का वेट करेंगे तो आप काफ़ी घाटे में जाएंगे। कहने का मतलब आपके ज़्यादा लॉस होंगे। जैसे आपकी अभी, अ, जो आपका रिजल्ट है वो आने में लगभग दो तीन महीने लग सकते हैं, ज़्यादा लग सकते हैं, क्योंकि आपके जो एग्ज़ाम उसको, अ, कॉपी चेक करने में थोड़ी सी टाइम लगती है। तो अगर आप अभी रिजल्ट का वेट करेंगे तो काफ़ी ये आपको लॉस हो जाएगा, यानी कि अब आपको अगली semester की तैयारी start करनी चाहिए। अभी आपको टेंशन नहीं लेना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम का रिजल्ट कैसा आएगा, क्या होगा, तो उसके बारे में अभी आप भूल जाइए। ठीक, तो अगले semester की आप तैयारी करते रहिए। क्यों? क्योंकि आपके, अ, जुलाई या फिर अगस्त में फिर से एग्ज़ाम होंगे bsc 2nd semester की। ठीक, तो आप अगर उसकी तैयारी नहीं कर रहेंगे तो आप फिर अगले, अ, एग्ज़ाम में क्या लिखेंगे, तो आपको अभी से अपनी तैयारी को start कर देनी है। ठीक, तो स-, और सेकेंड पॉइंट पे बात करेंगे, जैसे अगर आप bsc 2nd semester में क्या पढ़ना है, अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइएगा, तो वहाँ पे मैंने बता रखा है कि सिलेबस क्या होगा। ठीक, यानी कि मैंने वहाँ पे जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री के सिलेबस के बारे में डिस्कस किया है और बताया है कि पेपर कैसे पढ़ाया जाएगा। ठीक, ये बात। अगर, अगर आप bsc 2nd semester की तैयारी में अगर आप सिलेबस की वीडियो देख लिए हैं तो काफ़ी अच्छी बात है। तो अब आपका बहुत लोगों का क्वेश्चन आ रहा था कि सर आप bsc 2nd semester की और 4th semester की दोनों की तैयारी कब कराएंगे। ठीक, तो bsc 2nd semester की क्लास 22 मार्च से start हो गई है। ठीक, यानी कि start होगी, आज आपका 20 मार्च हो गया, 22 मार्च से यानी कि दो दिन बाद आपको, अ, वीडियो सात बजे, शाम सात बजे आपको मिल जाएगा हमारे प्लेलिस्ट में। आपको पहला क्लास यानी कि जूलॉजी का और बॉटनी का एक क्लास अपलोड होगा, यानी कि जूलॉजी का और बॉटनी की क्लास पढ़ाई जाएगी। तो जूलॉजी आपको सात, सॉरी, बॉटनी आपको शाम सात बजे क्लास मिलेगी और बॉटनी जूलॉजी आपको आठ बजे, यानी कि एक घंटे के ड्यूरेशन में आपको सेकेंड semester की क्लास उपलब्ध हो जाएगी आपके इस टेलीग्राम, यूट्यूब चैनल के यूट्यूब चैनल पे। ठीक, और अगर आप उसके पीडीएफ नोट्स की भी आपको रिक्वायरमेंट है तो आप वहाँ से या टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं कि पीडीएफ नोट्स कहाँ से मिलेगा।
इतनी बात रही bsc 2nd semester के बारे में। bsc 4th semester के बारे में अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो bsc 4th semester का जो क्लास है, आप लोग का भी एग्ज़ाम हो गया तो काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम गया होगा, हम आशा करते हैं। तो आप भी अभी रिजल्ट का वेट मत करिए, bsc 4th semester की तैयारी कर दीजिए, क्योंकि आपने पिछली बार वेट किया था किसका रिजल्ट का, तो रिजल्ट काफ़ी लेट आया और उसके बाद एग्ज़ाम भी हो गया, फिर आपका एडमिशन हुआ तब जाके रिजल्ट आया, मतलब एडमिशन के टाइम रिजल्ट आया। तो आप रिजल्ट का वेट मत करिए, bsc 4th semester की तैयारी आप लोग स्टार्ट कर दीजिए, ठीक। उसके बाद अगर आप मतलब जैसे आपको का क्वेश्चन है कि bsc 4th semester की तैयारी कब से होगी, तो अप्रैल के फर्स्ट वीक, यानी कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको BSc second semester sorry BSc 4th semester की आपकी पीडीएफ नोट्स भी मिलने लगेंगे और लेक्चर भी होगा, काफ़ी अच्छे से आपको बताया समझाया जाएगा, क्योंकि आप बीएससी थर्ड semester में हमसे पढ़ चुके हैं तो आपको आशा करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा और bsc 4th semester में उसी तरीके से हम लोग नोट्स और पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, ठीक। और अगर आपके साथ कोई सहपाठी है, कोई मित्र है, तो आप उनको वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों तक वो वीडियो पहुंच जाए जो बीएससी semester की तैयारी करना चाहते हैं। और एक चीज़ बात, अगर आप बीएससी का मतलब अगर टीडीपीजी कॉलेज से करना चाहते हैं तो उसका एंट्रेंस फॉर्म चालू हो गया, जिसके बारे में मैंने काफ़ी अच्छे से बता रखा है अपने प्रीवियस वीडियो में, यानी कि आपका फॉर्म ऑफलाइन भरा जा रहा है कि ऑनलाइन हो रहा है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कैसे कैसे क्या है, सब कुछ मैंने उस वीडियो में बता दिया था, ठीक। और अगर आप भी कोई स्टेट यानी कि और अच्छी यूनिवर्सिटी से एग्ज़ाम करना चाहते हैं तो आप सी यू ई टी का फॉर्म डाल दीजिए, जिसके माध्यम से आप अपने तैयारी को और आगे कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक। अगर बीएससी आप 2nd semester और bsc 4th semester में है तो आप अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए विदाउट एनी डिस्टर्बिंग, किसी भी कोई चीज़ को आप वो मत करिए, आप अपनी सिर्फ तैयारी का ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम फिर आप सॉरी आपके जो एग्ज़ाम है फिर वो अगस्त या जुलाई में होने वाले हैं। तो जुलाई अगस्त में एग्ज़ाम अगर हो रहा है तो आपको खुद से तो प्रिपेयर होना चाहिए, तैयार होना चाहिए कि आगे आपको semester में फाइट करनी है, क्योंकि आपने अभी bsc 4th semester वाले काफ़ी ध्यान देंगे, अभी आपने दो लगभग तीन semester दे चुका है, अभी आप चौथे semester में, तो अगर आप अपने मार्क्स यानी कि अच्छा आप डेवलपमेंट करना चाहते हैं, अच्छे मार्क लाना चाहते हैं, आपके जो एग्ज़ाम का जो रिजल्ट होगा वो काफ़ी अच्छा देखने को मिले, तो आप हमसे जुड़ जाइए। यहाँ पे आपको मिड टर्म से रिलेटेड मिड टर्म के भी टॉपिक कराए जाएंगे कि मिड टर्म में कौन कौन से एग्ज़ाम आएंगे, ठीक। उसके बाद आपको कैसे एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, पीडीएफ कैसे लेंगे, नोट्स कैसे लें, कैसे पढ़ाई करें कि ताकि आपके काफ़ी अच्छे मार्क आए, ठीक। तो आपको पर डे जो भी क्लास मिलती है आप उसको देखिए, उसको दोहराइए, फिर उसके बाद जो भी डाउट क्वेश्चन बनते हैं आप हमसे पूछिए, तो देखिए हर चीज़ का वहाँ पे आपको सॉल्व हो जाएगा। सिर्फ आप हमसे जुड़ जाइए और अपने इस पढ़ाई को आप कंटिन्यू करिए, ठीक।
और अगर आपके कोई भी साथी सहपाठी है तो आप उनसे शेयर कर दीजिए, उनको भी बताइए कि आप बीएससी अगर पढ़ रहे हैं तो आपको एक अच्छा प्लेटफार्म मिल गया है जिससे आप जिससे से आप पढ़ करके अपने semester की काफ़ी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, ठीक। यानी कि यहाँ पे ऑफलाइन के तरीके से ही क्लास चलती है, यानी कि ऑफलाइन से ज़्यादा यहाँ पे आपकी क्लासेस अच्छी चलेंगी। वहाँ पे आपको ऑफलाइन में पैसा भी देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट है। केवल आपको क्या करना है, अपने टाइम को निकालना है, अपने साथ जुड़ना है, वीडियो लेक्चर को देखना है, ठीक। नो एनी कास्ट, कोई भी चार्ज नहीं है। चलिए, इतनी बात थी जो आपसे शेयर करनी थी। तो मैंने बताया था कि हम जो भी क्लास लेते हैं उस पर बातें नहीं करते। जब बातें करनी होती है हम अलग से एक वीडियो ले लेते हैं कि आपको क्या करनी है। तो यानी कि हम आपका टाइम टेकिंग यानी कि टाइम आपका वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक। अगर हम क्लास में आते हैं तो सीधे आपके टॉपिक की बात करते हैं, हमको क्या पढ़ना है क्या करना है, ठीक। तो बहुत लोगों का ये होता है कि वो दूसरे का टाइम बर्बाद कर कर मतलब दो मिनट पाँच मिनट टाइम लेट पढ़ाते हैं भी है और आके पहले लेक्चर देंगे ताकि वो पहले उनका टाइम वेस्ट हो। तो टाइम वेस्ट करने का काम हम नहीं करते, सिर्फ हम अपने टॉपिक की बात करते हैं कि टॉप क्या टॉपिक आपको पढ़नी है, ठीक। और एक चीज़ बात, अगर आपके कोई भी डाउट क्वेश्चन बनते हैं तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सअप के थ्रू मैसेज कर करके अपने डाउट क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, चाहे bsc 4th semester के स्टूडेंट हो, चाहे bsc 2nd semester के स्टूडेंट हो, दोनों के लिए सूचना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप दोनों लोग आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन बनते हैं पूछ लीजिए। अगर आपको प्लेलिस्ट नहीं मिल रही वो भी आप पूछ लीजिए हमसे, सर प्लेलिस्ट नहीं मिली, पीडीएफ नोट्स नहीं रिक्वायरमेंट हो पाए तो उसको भी बताइए कि सर पीडीएफ नोट्स नहीं मिल रही, तो हम आपको सारी सुविधा उपलब्ध कराएंगे, ठीक। हमारी टेक्निकल टीम भी लग चुकी है अब तो, अब वो आपको पीडीएफ नोट्स भी आसानी से प्राप्त करा देंगे, ठीक। तो चलिए अब आप bsc semester की तैयारी करना start कर दीजिए और 22 मार्च के बाद हम आपसे खुद ही मिलने आ रहे हैं आपके यूट्यूब चैनल पे आपके एक नए सिलेबस के साथ। तो आप लोग अपनी तैयारी को काफ़ी अच्छा करिए और हमको लास्ट में जाते जाते आपको बेस्ट ऑफ लक बोल दे रहे हैं क्योंकि आपकी अब semester की तैयारी फिर से start हो रही है। चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में आपके साथ।